नमस्कार दोस्तों, 10 सितंबर 2020 के एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले वही बातें, अगर लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको मिल जाएगी। साथ साथ कुछ और बातचीत करने के लिए आप इंस्टाग्राम पर कनेक्ट कर सकते हो। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए जहाँ पे मैं स्पेक्ट्रम, लक्ष्मीकांत और बाकी चीज़ों के एमसीक्यूज कुछ हद तक आंसर राइटिंग कराता हूँ, तो आप चैनल मेंबर भी बन सकते हैं। पहला टॉपिक जो आज हम देखने वाले हैं वो है realism and the undemarcated border. देखिए, बहुत ही डीप आर्टिकल है ये, बहुत ज़्यादा मैप की इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है इस आर्टिकल को समझने के लिए। तो इसमें बहुत ज़्यादा डीप ना जाते हुए जो काम की कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें उसको देख लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा डीप में आर्टिकल बोरिंग भी बहुत होगा और इनफैक्ट आपको कुछ बहुत स्पेशल इसमें से जानने को मिलेगा नहीं। Next, in blockchain voting leave out the general elections. भाई साहब सबसे ज़बरदस्त आर्टिकल है आज की डेट का ये। यहाँ पे देखिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये कोशिश कर रहा है कि इलेक्शन के इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा डिजिटाइज किया गया। तो ऑथर यहाँ पे ये बताने की कोशिश कर रहा है कि देखिए, एक लिमिट से ज़्यादा डिजिटाइजेशन आप इलेक्शन में करेंगे तो प्रॉब्लमेटिक है। इसके बारे में यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं और ये बताया गया कि जो Blockchain टेक्नोलॉजी होती है उसको क्रिप्टो करेंसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, धीरे धीरे उसको बाकी चीज़ों के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन अगर आप इस Blockchain टेक्नोलॉजी को अप्लाई करते हो इलेक्शन प्रोसीजर में तो प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। कैसे हो सकता है उसके बारे में यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए हैं ऑथर ने, इन्हें देखेंगे। फिर नेक्स्ट देखेंगे हम लोग डिजिटल कनेक्ट। देखिए, national sample organisation, national statistical ये ऑर्गेनाइजेशन का जो सर्वे हुआ है जिसका नाम है household social consumption on education in India. इस सर्वे के चलते कुछ फिगर्स हमारे सामने निकल के आ रहे हैं जिसमें ये बोला जा रहा है कि भैया देखिए, हमारे देश के कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर अभी पहुंचा नहीं है। वहां पे जो स्टेट की गवर्नमेंट है वो लैपटॉप तो बांट रही है, बट उन लैपटॉप्स के थ्रू इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए नेट नहीं है। वहीं पे कुछ ऐसे राज्य हैं जिसमें जिन्होंने नेट पेनिट्रेशन के लिए कुछ काम किया है। तो कुछ इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स बताए हैं यहाँ पे, इन स्टैटिस्टिक्स को देखेंगे। अब चूंकि ये सर्वे एनएसओ द्वारा कराया गया है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस द्वारा कराया गया है और नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस को एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू स्टैब्लिश किया गया है, तो इसके लिए जो भी स्टैटिस्टिक्स यहाँ पे एनएसओ के द्वारा दिए गए हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, चीज़ों को समझने के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं नेसेसरी पॉज। देखिए, दुनिया भर में वैक्सीन्स को लेके क्लैमर चल रहा है, लोग बहुत ज़्यादा एम्बिशियस हैं कि हाँ भाई अब वैक्सीन आई तो अब वैक्सीन आई तो अब वैक्सीन आई, तो मतलब कि ये एक रेस सी लगी हुई है वैक्सीन की, सब दौड़ रहे हैं वैक्सीन के पीछे, जल्दी जल्दी वैक्सीन बन जाए। उस केस में हम ये भूल जाते हैं कि जो वैक्सीन बनाने का प्रोसेस है कितना ट्रिकी है। और रिसेंटली अभी कुछ एक प्रॉब्लम हुई है एक वैक्सीन से जिसका नाम है A Z D one triple two. इसको बायोफार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका ने बनाया। इसके साथ कुछ प्रॉब्लम हो गई है जिसके चलते हम ये जान चुके हैं कि वैक्सीन बनने का जो प्रोसेस है वो कितना मुश्किल है। अभी क्या-क्या बताया गया इस आर्टिकल में, ये जब मैं आर्टिकल डिस्कस करूंगा तो आपको बताऊंगा।
और एक आर्टिकल मैं आपके साथ ये डिस्कस करूँगा, रीथिंकिंग द डिफेंस डॉक्ट्रिन। यहाँ पे ऑथर ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो इंडिया और चाइना के बीच में स्टैंड ऑफ चल रहा है, इसमें इंडिया की डिफेंस डॉक्ट्रिन क्या है, इंडिया के पास यहाँ पे ऑप्शंस क्या-क्या हैं और क्या करना चाहिए ऐसे इंडिया को कि आगे आने वाले समय में ऐसी कोई क्राइसिस हमारे सामने आके ना खड़ी हो जाए जैसी अभी खड़ी है। तो इतने आर्टिकल्स मैं आज आपके साथ डिस्कस करूँगा, इतने ही आर्टिकल्स को डिस्कस करने का टाइम है। तो ये वाला आर्टिकल रीडिफाइन अ फार्मर और ये दूसरा article the twisting trajectory of Bt cotton, ये दो मैं आज आपके साथ डिस्कस नहीं कर पाऊँगा फॉर ऑब्वियसली टाइम रीजंस। जो करंट स्टैंड ऑफ चालू है इंडिया और चाइना के बीच में, यहाँ पे ऑथर स्टार्टिंग में क्या बोल रहे हैं कि देखिए इस स्टैंड ऑफ की जो वजह है वो वजह बहुत जगहों से निकलती है। वो वजह एक तो निकलती है पास्ट में, पास्ट में किससे किससे, इंडिया चाइना की जो भी डीलिंग्स हुई है उसकी वजह से, साथ साथ जो कोलोनियलिज्म की जो अवधारणा रही है हमेशा से, वो कोलोनियलिज्म की अवधारणा भी इस स्टैंड ऑफ के लिए इंपॉर्टेंट है। अब ट्रेड ऑफ, लीडरशिप, बहुत सारी चीजें मैटर करती हैं। इंडिया चाइना दोनों सिविलाइजेशनल स्टेट्स हैं, बहुत पुरानी सिविलाइजेशंस रही हैं, ये नेबर्स रहे हैं। अभी के लिए मतलब इनके जो पुराना सिविलाइजेशनल टाइज थे वो इतने ज़्यादा मुश्किल नहीं थे, वो इतने ज़्यादा खतरनाक नहीं थे जितने कि अभी के लिए जो टाइज हैं और जो मिलिट्री स्टैंड ऑफ है वो खतरनाक हो चुका है। कहीं ना कहीं बॉर्डर स्टैंड ऑफ को लेकर जो सिचुएशन है अभी वो बहुत सीरियस है। अभी इंडिया का स्टैंड देखा जाए तो हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं मोदी जी, उन्होंने साफ-साफ बोल रखा है कि देखिए हम लोग एक एज ऑफ डेवलपमेंट में रह रहे हैं, लेकिन चाइना का जो स्टैंड है बाउंड्री पे वो कुछ अलग चीजों को दिखाता है। अभी ये जो अक्साई चिन का इलाका है, मैं लद्दाख की बात कर रहा हूं, मैं अरुणाचल प्रदेश वाले बाउंड्री डिस्प्यूट की भी बात नहीं कर रहा हूं। ये जो लद्दाख का इलाका है, यहाँ पे इतनी प्रॉब्लम हो क्यों रही है, जो अक्साई चिन वाला इलाका है। देखिए पहली बात तो जो पुराने मैप्स हैं, कौन से पुराने मैप्स, जब ब्रिटिशर्स का राज रहा करता था इंडिया में, उस समय पे जो भी मैप्स वगैरह पब्लिश किए गए उनके वर्जन्स को अगर आप कंपेयर करोगे आज के वर्जन से तो बहुत सारी एनॉमलीज दिखेंगी आपको। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप देखो कि पहले इस इलाके में सिर्फ वो लोग जाते थे जिनको इकोनॉमिक एक्टिविटी में इंडल्ज करना होता था। देखिए बहुत सारे पासेस अक्साई चीन के इलाके में तेरह हजार फीट के ऊपर हैं। पहले लोग ज़्यादा यहाँ पे रहते नहीं थे, कुछ ही ट्राइब्स यहाँ पे रहती थी, ज़्यादातर ये इलाका अनइनहेबिटेड था तो कोई ज़्यादा जाता नहीं था। वो लोग जिनको ट्रेड करना है, वो लोग जो नोमैड्स हैं, एक जगह से दूसरी जगह घूम रहे हैं, केवल वही इस इलाके में जाते थे। बट ये जो अक्साई चिन का इलाका था ये बहुत सारे ट्रेड रूट्स पे पड़ता था और ये ट्रेड रूट्स लेह में जाके कन्वर्ज करते थे।
तो शुरुआती तौर में आप देखोगे ना ब्रिटिश एम्पायर का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट आया इस अक्साई चिन के आसपास वाले इलाके में। इंडिया तो वैसे ही गुलाम था और चाइना में भी जो डायनेस्टी थी वो भी इस इलाके में शुरुआत में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं रही। ये इलाका अनइनहेबिटेड ही रहा, इसके ऊपर कभी भी कोई बहस नहीं रही। एक तरीके का एक नो मैंस लैंड था जहां पे कोई जाता नहीं था, इसलिए इसकी किसी भी तरीके की एडमिनिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं थी, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन तो तब होता है ना जब आप उस चीज के पीछे लड़ रहे हो। फिर 1846 में एक ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन हुई। ब्रिटिशर्स ने गुलाब सिंह को कश्मीर दे दिया। अभी जब कश्मीर दिया तो कश्मीर की जो ईस्टर्न बाउंड्री थी वो सेटअप नहीं थी, तो यह बोला गया कि अक्साई चिन के साथ कश्मीर की बाउंड्री कहां लगती है कहीं पे भी मार्क नहीं किया गया। फिर आप देखोगे according to article 2 of the treaty the boundary was to be defined in by a separate engagement after survey. तो ये बोला गया कि भाई सर्वे कराया जाएगा और कश्मीर और अक्साई चीन के बीच की बाउंड्री कहां पे है फिर ये डिसाइड किया जाएगा। तो पहले सर्वे कराया गया तो जॉनसन आर्डा लाइन निकल के आई 1865 में, जो कि कुल्लुन माउंटेन्स के बगल से निकलती थी। फिर बाद में सर्वे कराया गया, मैककार्टने मैकडोनल्ड लाइन निकल के आई जो कि काराकोरम रेंज के पास से निकलती थी। तो कुल मिला के यहां पे आप देखोगे शुरुआत में अक्साई चिन को लेकर कुछ ज्यादा बहस थी नहीं, अनइनहेबिटेड इलाका था। ब्रिटिशर्स ने जब कश्मीर के ऊपर लेजिस्लेशन लाने शुरू किए तब अक्साई चिन के ऊपर उनका ध्यान आया, तो दो तीन कमीशन बैठाए गए और दो तीन कमीशन ने अलग अलग लाइनें बताई। फिलहाल के लिए ऑथर यहां पे बोल रहा है कि ये मैककार्टने मैकडोनल्ड लाइन थी ना, जो कि काराकोरम रेंज को बाउंड्री बताती है इंडस वाटरशेड के पास, ये होनी चाहिए इंडिया की ऑफिशियल बाउंड्री। लेकिन उस समय पे जब ब्रिटिशर्स ने डिमार्केशन किया तो उन्होंने चाइना को बताया नहीं। 1899 में ये डिमार्केशन हुआ, शुरुआत में एक दो बार उन्होंने बताया, बाद में उसको फॉलो अप नहीं किया। और चाइना की जो रूलिंग क्लास थी वो भी बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं थी, वो अपने ही मैटर्स में बिजी थे। तो इस चीज पे कोई प्रॉपर बहस नहीं हुई, कोई प्रॉपर एग्रीमेंट साइन हुआ नहीं। देश आजाद हो गया। देश आजाद होने के बाद जो हमारे प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू थे और जो चाइना के प्रीमियर थे जाऊ एनलाई, उनके बीच में थोड़ी बहुत बातचीत हुई। ठीक है, बातचीत होने लगी, कहा गया कि भैया कहाँ पे रखें हम लोग डिमार्केशन। ठीक है, तो ये डिमार्केशन की बात लद्दाख में भी हुई थी, मैकमोहन लाइन में भी हुई थी। उस समय पे जो जाऊ एनलाई थे उन्होंने कोशिश की थी कि हाँ भाई एक प्रॉपर डिमार्केशन करते हैं। मैंने आपको बताया कि अगर ये अक्साई चिन का इलाका है तो इंडिया पूरा इलाका क्लेम करता था, चाइना बोलता था कि यहां से कहीं से निकलती है, इतना इलाका हमारा है, ये इंडिया का है। अब तो चाइना यहां तक घुस के बैठा है। तो ये पूरा का पूरा सीन चल रहा है। अगर 1960s में हमारे जो लीडर्स थे वो थोड़ी सी दूरदर्शिता दिखाते तो शायद इतना इलाका तो हमारा प्रोटेक्ट रहता ही, क्योंकि चाइना शुरुआत में केवल ये इलाका क्लेम कर रहा था, लेकिन अब तो वो यहां तक घुस आया है और अंदर घुस रहा है। ये मैं कई बार आपको पहले मैप में दिखा चुका हूं। अभी बार बार देखिए मैं इन चीजों को मैप में नहीं दिखा सकता हूं, लेक्चर बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। एडिटोरियल डिस्कशंस कनेक्टेड होते हैं, एक बात हमेशा याद रखिएगा। तो आज की डेट में मैं अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन बता रहा हूं, हो सकता है पिछले कुछ दिनों में मैंने उसको कवर किया, तो अगर आप पहले के भी महीने भर के एडिटोरियल्स देख लेंगे तो आपका कुछ बिगड़ने वाला नहीं है, खासकर अगर आप 2021 या 2022 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। ठीक है, तो यहाँ पे ऑथर बस क्या कहने की कोशिश कर रहा है कि इंडिया और चाइना का ये जो आज की डेट में स्टैंड ऑफ चल रहा है, इसके लिए तीन मिसकैलकुलेशंस हुई हैं। इन तीन मिसकैलकुलेशंस को यहाँ पे पॉइंट आउट करने की कोशिश कर रहा है ऑथर। पहली मिसकैलकुलेशन क्या बता रहा है? The two civilizational states establishing their identity were ill advised by poorly informed experts. India issued new maps in 1954, China in 1957. मतलब अपने अपने डोमेस्टिक स्फीयर्स में इंडिया में और चाइना में जो भी इनके मैप एक्सपर्ट्स थे, जो भी इनके पॉलिसी एक्सपर्ट्स थे, इन्होंने अपने लीडर्स को गलत इंफॉर्मेशन दी। तो जवाहरलाल नेहरू जी को जो भी एक्सपर्ट्स ने इंफॉर्मेशन दी, उस बेसिस पे जवाहरलाल नेहरू जी ने मैप पब्लिश कर दिया उन्नीस सौ चौवन का और पूरा का पूरा अक्साई चिन हमारे यहाँ पे दिखा दिया। चाइना के जो लीडर्स को इंफॉर्मेशन दी गई 1957 में उन्होंने अपना मैप छाप दिया। कभी इन दोनों मैप्स में आप देखोगे कि बहुत सारा आप कह सकते हो ओवरलैपिंग हो गया, मतलब चाइना एक बहुत बड़ा हिस्सा इंडिया का क्लेम करने लगा, इंडिया एक बहुत बड़ा हिस्सा चाइना का क्लेम करने लगा। यहाँ पे प्रॉब्लम किसकी, गलती किसकी बताई जा रही है? गलती बताई जा रही है दोनों तरफ की पॉलिटिकल लीडरशिप्स की, और उससे भी ज्यादा उन एक्सपर्ट्स की जो दोनों तरफ के पॉलिटिकल लीडरशिप्स को राय दे रहे थे। इंडिया सॉरी चाइना के लिए जो अक्साई चिन वाला इलाका था ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि चाइना का अक्साई चिन वाला इलाका दो इनके बीच में पड़ता है आपका। फॉर एग्जाम्पल ये जो लद्दाख है, मान लीजिए ये अक्साई चिन है, सॉरी लद्दाख तो इधर है, ये अक्साई चिन है। अभी अक्साई चिन इधर है तो चाइना की जिनजियांग प्रोविंस इधर पड़ती है और चाइना की टिबेट प्रोविंस इधर आती है। वैसे तो इधर भी दोनों की बाउंड्री बनती है, लेकिन जिनजियांग प्रोविंस का जो वेस्टर्न फ्लैंक है और तिब्बतन प्रोविंस का जो वेस्टर्न फ्लैंक है, उनके बीच में पड़ता है ये अक्साई चिन का इलाका। इसीलिए अक्साई चिन का इलाका इतना ज्यादा स्ट्रेटेजिक हो जाता है चाइना के लिए, और इसी के लिए पूरे के पूरे अक्साई चिन के इलाके के अंदर घुस के बैठा है चाइना। बट शुरुआत में ये चीज नहीं थी। शुरुआत में जो हमारे लीडर्स थे अगर प्रॉपर तरीके से बात करते तो सिचुएशन इतनी ज्यादा खराब नहीं होती जितनी ज्यादा अभी के लिए खराब है। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि China in 1957 also showed Aksai Chin with the only traffic artery between Tibet and Xinjiang in its new map. A cartographic ambiguity was converted into clashing sovereignty. यानी कि इंडिया ने दिखा दिया चाइना का पार्ट अपने यहाँ पे, चाइना ने दिखा दिया इंडिया का पार्ट अपने यहाँ पे, कोई भी बातचीत नहीं हुई। अच्छा, उस समय पे जो चाइना का एस्टैब्लिशमेंट था ना, वो इतना ज्यादा एग्रेसिव आप नहीं बोल सकते। उस समय पे बातचीत से चीजें हो सकती थी। आज की डेट में तो बातचीत का कोई स्कोप रहा ही नहीं है। चाइना इतना ज्यादा ताकतवर हो गया है कि वो इंडिया को अपने सामने कुछ समझता ही नहीं है। जो दूसरी गलती बता रहे हैं यहाँ पे ऑथर, दोनों के बीच में मैनेजमेंट की दूसरी गलती ये बता रहे हैं कि देखिए, उस जगह की हिस्ट्री, उस जगह के ट्रेडिशन को पढ़ने के लिए एक ज्वाइंट एक्सपर्ट ग्रुप बनाया गया। ये 1960 the history and tradition of the area were to be examined by a joint expert group. इस ज्वाइंट एक्सपर्ट ग्रुप ने जो रिपोर्ट पब्लिश की, उसमें जो मैप्स निकल के आए हैं, वहां पे बहुत ज्यादा क्लैशेस थे, और कहीं ना कहीं उन क्लैशेस में, उन बातचीत में, उन डिलिब्रेशंस में लग रहा था कि ना चाइना को इंडिया पे भरोसा है, ना इंडिया को चाइना पे भरोसा है। और trust is the essential element of negotiation. जब दोनों साइड्स में एक दूसरे के लिए ट्रस्ट ही नहीं था तो बात बनेगी नहीं, ये बात तय थी। उसके बाद अगर बात की जाए इतना कुछ होने के बाद उन्नीस सौ बासठ में वॉर होने के बाद 1993 में दोनों साइड्स ने बैठ के बात की meaningful and mutually acceptable adjustments to the respective positions on the boundary question. इसके बारे में कहा गया, दोनों मिलिट्रीज को बोला गया कि आप ग्रे एरियाज को मेंटेन करिए, वहाँ पर रिस्ट्रेन मेंटेन करिए, face to face potential for action ना हो। लेकिन उसके बाद से चीजें अब ज्यादा खराब हो गई, चूँकि चाइना अब देखिए बहुत ज्यादा एग्रेसिव होता जा रहा है, ठीक है। तो अब ग्राउंड लेवल पे जो मिलिट्री कमांडर्स हैं उनसे बात चलती नहीं है। स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव सेटअप किए गए हैं बॉर्डर टॉक्स के लिए इंडिया चाइना के बीच में, जो रेगुलरली मिलकर बाउंड्री इशू को सॉल्व करते हैं, डिप्लोमेट्स मिलते हैं, बट उससे भी कुछ खास हो नहीं पाता है। और उसकी बहुत सी वजहें आपकी हिस्ट्री में जाती हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ, आप देखोगे उन्नीस सौ चौवन से लेकर उन्नीस सौ उनसठ के बीच में भी इंडिया की तरफ से इस अक्साई चीन वाले इलाके में बॉर्डर डेवलपमेंट की, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की कोई खास कोशिश हुई नहीं। इंडियन आर्मी की जो प्रेजेंस थी उस इलाके में वो बहुत कम थी। तो जो चाइना का साइड था वहाँ पे चाइना ने बहुत मैसिव स्केल पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया, अपनी डोमेस्टिक कैपेबिलिटीज को डेवलप किया, रोड बनाई, सड़कें बनाई, और उस समय पे इंडियन एस्टैब्लिशमेंट में इन सड़कों बनाने पे किसी भी तरीके का कोई क्लेम, किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम व्यक्त नहीं की। धीरे धीरे चाइना ने अपने साइड का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो पूरी तरीके से डेवलप कर लिया। इंडिया के साथ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ऑलरेडी डेवलप करने में बहुत ज्यादा देर हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं शुरुआती दौर में मिसकैलकुलेशंस हुई हैं इंडिया की तरफ से, और उस मिसकैलकुलेशन की वजह ही बहुत थी। इंडिया बहुत ज्यादा गरीब था, पाकिस्तान के साथ लड़ाई कर रहा था, चाइना की तरफ उसका ध्यान गया नहीं। चाइना ने चुपचाप से अपनी कैपेबिलिटी को डेवलप किया और आज की डेट में हमारे सामने एक एडवांटेजियस पोजीशन में खड़ा है। तो ये सब बातें दोस्तों इस आर्टिकल में कही गई हैं। एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल था ये, मैंने आपके साथ जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे इसके वो डिस्कस कर लिए। नेक्स्ट चलते हैं, in blockchain voting leave out the general elections. The idea of further digitizing India's electoral infrastructure is problematic and counter and could hinder free and fair polls. देखिए भैया, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की खास बात यह है कि ये electoral infrastructure of the country को और ज्यादा डेवलप करना चाहते हैं, और उसके लिए रिसेंटली इन्होंने अभी एक ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस कराई तमिलनाडु ई गवर्नेंस एजेंसी के साथ और आईआईटी मद्रास के साथ। और इस कॉन्फ्रेंस में बातचीत ये करी गई कि अगर हो सके तो Blockchain टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं इलेक्शंस को करवाने में। अभी आप देखो दोस्तों कि Blockchain टेक्नोलॉजी को इलेक्शंस में इस्तेमाल करना ये बहुत ज्यादा प्रोग्रेसिव सोच है, और ये जो आइडिया है ये अभी भी अपने नासेंट स्टेजेस में है, इसको डेवलप होने में काफी साल लगने वाले हैं। और कहीं ना कहीं ऑथर बोल रहा है कि इस तरीके के आइडियाज को एग्जीक्यूट करने से पहले भैया कॉशन एक्सरसाइज करिए, चूँकि ये डेंजरस हो सकता है। फिर बात करें, ये जो Blockchain टेक्नोलॉजी का आप प्रयोग करने की बात कर रहे हो वोटिंग में, ये Blockchain टेक्नोलॉजी है क्या? This is basically a distributed ledger of information which is replicated across various nodes on a peer-to-peer network for the purpose of ensuring integrity and verifiability of data on the ledger.
देखिए दोस्तों, एक ऑनलाइन लेजर होता है, वो लेजर बहुत सारे नोट्स से एक दूसरे के साथ इंटरनेट कनेक्टेड रहता है। बिटकॉइंस के बारे में आपने सुना होगा और बिटकॉइंस के थ्रू ये आपकी Blockchain टेक्नोलॉजी आई है। अब ये जो नोट्स है ना, इन नोट्स का इस्तेमाल किया जाता है कनेक्टिविटी में और चीजों को इधर उधर से कनेक्ट करने में, इंफॉर्मेशन को रेप्लिकेट करने में, ट्रांजैक्शंस को एग्जीक्यूट करने में, सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करने के लिए। मान लीजिए ये वाले नोट की मैं बात करूं जिसको मैं ए बोल रहा हूं, इस नोट पे बिटकॉइन का ट्रांजैक्शन हुआ, मान लीजिए दो बिटकॉइंस डिडक्ट हुए, दो हुए, बीस हुए, जितने भी बिटकॉइंस डिडक्ट हुए। अभी जिस अकाउंट से बिटकॉइंस डिडक्ट हुए हैं ना, उस अकाउंट की इंफॉर्मेशन ना केवल इस नोड पे बाकी सारे नोड्स पे ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगी। यही होती है Blockchain टेक्नोलॉजी। Blockchain टेक्नोलॉजी का मतलब यह है कि अगर आप एक नोड पे कुछ चेंजेस कर रहे हैं तो वो चेंजेस दूसरे सारे नोड्स पे अपडेट हो जाएंगे। और क्रिप्टो करेंसी में ये चीज बहुत सक्सेसफुल तरीके से चालू हुई है। अभी इस तरीके की चीजों को नॉन क्रिप्टो करेंसी एप्लीकेशंस में भी लगाने की कोशिश की जा रही है, सप्लाई चेन नेटवर्क्स में लगाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इलेक्शंस में लगाना ये एक बहुत बड़ी चीज है कि भैया आप एग्जैक्टली इस चीज को इलेक्शन में एग्जीक्यूट कैसे करोगे। तो देखिए मैं आपको बताता हूं यहाँ पे किस तरीके की बातचीत करी जा रही है। आधार आधार ऑथेंटिकेशन चल रहा है। आपको पता है दोस्तों, एक स्टेट की जो टोटल पॉपुलेशन होती है वो स्टेट में नहीं रहती, किसी और स्टेट में काम कर रही होती है। तो बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर्स हैं, बहुत सारे लोग हैं जो उस समय पर उस स्टेट में नहीं है, बाहर हैं। तो अगर इस तरीके की आप Blockchain टेक्नोलॉजी को डेवलप कर लेते हो और उस Blockchain टेक्नोलॉजी के दम पे अगर आप वोटिंग कराते हो तो वो लोग जो कि उस समय स्टेट में नहीं भी हैं वो इस Blockchain टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके कहीं पे भी रह के वोट डाल सकते हैं। और चूंकि ये जो Blockchain सिस्टम है ये एक ऐसा ऑनलाइन लेजर है कि कहीं से भी अगर वोट पड़ेगा तो उस वोट को ऑटोमेटिकली ऑनलाइन सिस्टम में वेरीफाई कर लिया जाएगा कि हाँ भाई एक पर्टिकुलर लीगल आदमी ने वोट डाला है और सही तरीके से डाला है। लेकिन इस पूरे इन्फॉर्म मतलब इस पूरे के पूरे तरीके को इंप्लीमेंट करने में प्रॉब्लम है। पहली बात तो इसके लिए जो फेवर में आर्गुमेंट्स हैं वो बहुत ज्यादा हैं। आप देखिए इससे रिमोट वोटिंग पॉसिबल हो जाएगी। वो रिमोट वोटिंग इंटरनल माइग्रेंट्स और सीजनल वर्कर्स को मदद करेगी, ये मैंने आपको बता ही दिया। लगभग पांच करोड़ है ये सेंसस 2011 के हिसाब से। इनको काफी डिफिकल्टीज होती है, अपने डेमोक्रेटिक राइट ऑफ वोटिंग को एक्सरसाइज कर नहीं पाते हैं। ये वो लोग हैं जो अपनी रोजमर्रा की जिंदगी के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, दूर दराज के इलाके में जाके नौकरी कर रहे हैं अपना घर छोड़ के, तो ऑब्वियस ही बात है इनको पैसों की इतनी ज्यादा जरूरत है, वोट वोट का तो ये सोचते भी नहीं, तो इनको वोटिंग राइट्स मिल जाएंगे। दूसरा कि भैया वो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के मेंबर जो कि किसी रिमोट इलाके में रह के अपने वोटिंग को राइट को एक्सरसाइज करना चाहते हैं तो वो भी इस चीज को इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि इन आर्म्ड फोर्सेस के मेंबर के लिए ऑलरेडी ये अरेंजमेंट्स किए गए हैं कि वो जहां पे भी पोस्टेड है वहां पे वो वोट डाल सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इस तरीके की चीजों को भी अगर आपको एग्जीक्यूट करना है ना तो भी आपको डेजिग्नेटेड सेंटर्स बनाने पड़ेंगे। यानी मान लीजिए यूपी का एक पर्सन महाराष्ट्र में आके जॉब कर रहा है दिहाड़ी मजदूर की तरह कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में, तो अगर यूपी में इलेक्शन हो रहे हैं तो उस यूपी के इलेक्शन के लिए अगर इन माइग्रेंट्स को वोट डालना है तो किसी एक डेजिग्नेटेड सेंटर पे जाना पड़ेगा। ओके, तो मान लीजिए यूपी का एक माइग्रेंट महाराष्ट्र में है, उसको वोट डालना है, तो महाराष्ट्र में यूपी की सरकार एक डेजिग्नेटेड सेंटर को मार्क करेगी और यूपी की सरकार महाराष्ट्र की सरकार क्यों करेगी? ऑब्वियसली बात है इलेक्शन कमीशन करेगा, क्योंकि वोटिंग तो वही कराता है। इस डेजिग्नेटेड सेंटर पे लोग आएंगे और यहां से आके वोट डालेंगे। अभी वोट डालने के लिए ऑब्वियसली बात है किसका इस्तेमाल होगा? बायोमेट्रिक एट्रीब्यूट्स, और मोस्ट प्रॉब्ली वो बायोमेट्रिक एट्रीब्यूट्स को आधार के थ्रू जोड़ा जाएगा। अब कुछ बहुत बेसिक फ्लॉज यहां पे बताए जा रहे हैं। पहला बेसिक फ्लॉज तो ये है कि जो आधार का डाटा है, जिस हिसाब से भी आप बायोमेट्रिक क्रेडेंशियल्स को वेरीफाई कर रहे हो, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि जो बायोमेट्रिक क्रेडेंशियल्स हैं वो परफेक्ट हैं, आप उसको इंश्योर नहीं कर सकते। जैसे कि for example app based system होता है ना, ऐप बेस्ड सिस्टम में क्या होता है कि आप ऐप्स में लॉगिन करो, ऑनलाइन बैठे बैठे आप घर में अपना बायोमेट्रिक क्रेडेंशियल लगा दो, वोट डल गया। लेकिन क्या वो चीज सही है? एक वोटिंग स्टेशन में आप जाते हो तो वहां पे जो वोटिंग ऑफिशियल्स होते हैं वो वेरीफाई कर सकते हैं कि हाँ ये वही आदमी है, सब कुछ वेरीफाई हो सकता है। लेकिन घर बैठे बैठे ऐप पे जब आप चीजों को वेरीफाई करते हो तो चीजें उतनी वेरीफाइबल भले ही नहीं होती हैं, भले आप बायोमेट्रिक का इस्तेमाल करो। इसलिए बोला गया है कि डेजिग्नेटेड सेंटर बनाएंगे। अभी डेजिग्नेटेड सेंटर बनाने में भी प्रॉब्लम, यहां पे भी कुछ मॉल प्रैक्टिसेस करके जो बायोमेट्रिक एट्रीब्यूट्स हैं उनको मोल्ड करके एक दूसरा आदमी एक ओरिजिनल आदमी की जगह वोट डाल सकता है, और दिस इज पॉसिबल. ठीक है, बायोमेट्रिक्स को चेंज करना कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। एक छोटी सी सिल्ली आती है जो कि आप अपने अंगूठे या उंगली के ऊपर लगा लो, वो आपके बायोमेट्रिक को बदल देगा। हालांकि उस सिल्ली के ऊपर उस दूसरे आदमी का बायोमेट्रिक लगा होगा जिसको आप वहां पे कॉपी करने की कोशिश कर रहे हो। तो कुल मिला के बोला यह जा रहा है कि इस तरीके की जो ऑनलाइन सिस्टम्स हैं पूरी तरीके से तो आप ऑनलाइन कर नहीं सकते, क्योंकि घर बैठे बैठे अगर आप वोट डालने पे आ जाओगे तो प्रॉब्लमेटिक है। ठीक है, उस पर साइबर अटैक्स हो सकते हैं, फिशिंग अटैक्स हो सकते हैं। इन सब चीजों की बात हुई थी जब रशिया में अभी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था और वहां पे इस तरीके की ऑनलाइन वोटिंग हुई थी। लोगों को अगर आप अगर आप फिजिकल प्रेजेंस भी कराते हो, उनको बुलाते भी हो किसी सेंटर में, वहां पे भी पूरी तरीके से बायोमेट्रिक सिस्टम सक्सेसफुल होगा इस बात की कोई गारंटी है नहीं। बैक एंड पे सॉफ्टवेयर में चेंजेस किए जा सकते हैं, फिजिकल इंप्लांट्स किए जा सकते हैं, जिससे जो वोट डाले गए हैं उसमें कुछ प्रॉब्लम की जा सकती है। और एक और बड़ी चीज है, वो क्या है कि अगर आप वोटिंग प्रोसेस को इतना ज्यादा ऑनलाइन कर देते हो तो एक चीज आती है निकल के, वो होती है डिस्ट्रीब्यूटेड डेनियल ऑफ सर्विस। जब भी कहीं पे साइबर अटैक होता है तो क्या किया जाता है? Distributed denial of service. तो चाइना और पाकिस्तान जैसी कंट्रीज जो लगातार हम पे साइबर अटैक करते हैं, अब सीधे सीधे अटैक करने की तो औकात है नहीं उनकी, साइबर अटैक करते हैं। अभी साइबर अटैक में होगा क्या कि मान लीजिए कहीं इलेक्शन हो रहा है और एक साइबर अटैक हो गया तो पूरा का पूरा इलेक्शन प्रोसेस बेकार हो जाएगा, क्योंकि आप पूरा इलेक्शन प्रोसेस ऑनलाइन कर रहे हो। अभी वो ऑनलाइन सर्विसेज को अगर चाइनीज हैकर्स ने या पाकिस्तानी हैकर्स ने अटैक कर लिया, हैक कर लिया, तो ऑब्वियसली बात है वो पूरी के पूरे प्रोसेस को बेकार कर सकते हैं, फ्रॉड कर सकते हैं, खराब कर सकते हैं।
और अगर ऐसा हो गया तो इंडिया की नाक और कटेगी पूरी दुनिया में। तो यहाँ पे प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस ढूँढने की बात कर रहा है ऑथर। अभी प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस में ऑथर बता क्या रहा है, तो भैया आप देखो दोस्तों, यूएसए में पोस्टल बैलेट्स यूज होते हैं, यूएसए में प्रॉक्सी वोटिंग का कंसेप्ट है। इन पोस्टल बैलेट्स और प्रॉक्सी वोटिंग के कंसेप्ट को इंडिया में अप्लाई किया जा सकता है। पोस्टल बैलेट्स क्या होते हैं कि पोस्ट के थ्रू यूएस की जनता अपना वोट डाल सकती है। अभी कोरोना के पैंडेमिक के दौरान पोस्टल बैलेट्स को यूएस में, यूएस इलेक्शंस में बहुत इस्तेमाल किया जाएगा। प्रॉक्सी वोटिंग मतलब कि आपके बिहाफ पे कोई दूसरा आपका रिप्रेजेंटेटिव जिसको आपने रिटर्न परमिशन दी है कि हाँ भाई आप मेरी जगह पे जाके वोट डाल दो, वो डाल सकता है। तो मान लीजिए आप किसी फॉरेन असाइनमेंट में हो और आप प्रॉक्सी वोटिंग के चलते अपनी वाइफ को परमिशन दे देते हो कि वो आपके बिहाफ पे वोट डाल दे, तो वो वोट डाल सकती हैं। तो बेसिकली ये जो पोस्टल बैलेट और प्रॉक्सी वोटिंग के जो सिद्धांत को यूएस के इलेक्शंस में इस्तेमाल किया जाता है और भी बड़ी डेमोक्रेसीज में इस्तेमाल किया जाता है, उसको आप इंडिया में यूज कर सकते हो, ना कि आप बिल्कुल ही एक रेवोल्यूशनरी स्टेप लेके चीजों को डिजिटाइज करने की कोशिश करो। एक ऑप्शन यहाँ पे ऑथर और दे रहे हैं कि one nation one voter ID scheme. अभी one nation one voter ID scheme तो देखिए एप्लीकेबल हो नहीं पाएगी। ओके, एक एंड में ऑथर ये बात बोल रही है कि इंडिया में जब भी किसी चीज का सॉल्यूशन ढूंढा जाता है ना, तो टेक्नोलॉजी को ऑटोमेटिकली जोड़ दिया जाता है। तो मतलब इंडिया में टेक्नो सॉल्यूशनिज्म की तरफ कुछ ज्यादा ही जा रहे हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी एक हद के बाद थ्रेट पोज कर सकती है अगर उस टेक्नोलॉजी को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। क्योंकि हमारे यहाँ पे प्लान्ड तरीके से जो साइबर अटैक्स होते हैं ना, उनसे अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर अभी उतना मैच्योर स्टेज में पहुँचा नहीं है, ठीक है। इसलिए हम लोगों को ये जो डिजिटाइजेशन का प्रोसेस है, खासकर जो इलेक्शंस में डिजिटाइजेशन का प्रोसेस है, उसमें थोड़ा संभल के चलना चाहिए। और शुरुआत में अगर आप इस तरीके का डिजिटाइजेशन इलेक्शंस में लेके आ भी रहे हो तो लोअर लेवल के इलेक्शंस में लेके आओ। ये जो ग्राम पंचायत, ठीक है ना, और ये जो जिला प्रधान के इलेक्शंस होते हैं ना, इनमें लेके आइए और धीरे धीरे इनको हायर लेवल पे आप आगे बढ़ाओ। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। यहाँ पे बात किसकी की जा रही है दोस्तों, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के एक सर्वे की, जिसका नाम है household social consumption on education in India. ये सर्वे जुलाई 2017 से लेकर जून 2018 के, ये बता रहा है कि भैया अलग-अलग स्टेट्स में कंप्यूटर और इंटरनेट एक्सेस का जो सर्वे है वो कितना बेकार है। प्रिविलेज्ड और डिप्राइव्ड के बीच में ये जो डिजिटल डिस्क डिवाइड है, डिस्कनेक्ट है, ये बहुत बड़ा है। और ये जो डिस्कनेक्ट है वो पैंडेमिक के दौरान ज़्यादा बढ़ गया है। पहले भी इस डिस्कनेक्ट को कम करने के लिए एक ब्रॉडबैंड पॉलिसी आई थी 2004 में, हालाँकि उस ब्रॉडबैंड पॉलिसी से कुछ खास देखिए हुआ नहीं है। तभी भी ये जो डिवाइड है वो बढ़ गया है, पैंडेमिक के दौरान थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया है। ये जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट अलग-अलग स्टेट्स के डाटा का सर्वे करती है। जैसे कि अगर बात की जाए दिल्ली की, हिमाचल प्रदेश की और केरला की, तो इन तीन जगहों पे ये बोला गया है 50% से ज़्यादा हाउस होल्ड्स में आप कह सकते हो इंटरनेट एक्सेस है। यहाँ पे इन्होंने अर्बन और रूरल हाउस होल्ड्स को मिला दिया और यहाँ पे ब्रेकअप नहीं दे रखा है। तो अगर आप अर्बन रूरल हाउस होल्ड्स को मिला दो दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और केरला में, तो 50% से ज़्यादा घरों के पास इंटरनेट एक्सेस है। यही फिगर आपका उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा के लिए 40% से ज़्यादा हो सकता है, लेकिन तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश जैसे बड़े स्टेट्स के लिए 20% से कम है। आज की डेट में जहां पे सरकारें लैपटॉप कंप्यूटर्स बांट रही हैं, वहां पे उन लैपटॉप कंप्यूटर को चलाने के लिए कुछ जगहों पे इंटरनेट नहीं है, बिजली नहीं है। वो तो चलो बिजली वाली बात अलग है, इंटरनेट ही नहीं है। अभी इंटरनेट नहीं है तो करोगे क्या? उड़ीसा, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका, वेस्ट बंगाल के रूरल इलाकों में नेट कनेक्टिविटी 5 से 10% है। ऐसे हालात में आप ये सोच नहीं सकते कि बच्चे पढ़ पाएंगे ऑनलाइन, खासकर रिमोट लोकेशंस में तो प्रॉब्लम आपकी नेटवर्क की भी है और लाइटें भी नहीं आती हैं, तो फिर क्या ही पढ़ेंगे वो। तो ये जो डिजिटल डिवाइड है, ये पैंडेमिक के दौरान एक आप कह सकते हो कि एजुकेशनल डिवाइड में होता नजर आ रहा है। तो पैंडेमिक लग गया है, लोग स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, तो जो लोग शहरों में बैठे हैं उनके पास एकेडमिक कंटेंट की अवेलेबिलिटी तो वो पढ़ सकते हैं। गांव का एक रिमोट पर्सन में बैठने वाला आदमी, रिमोट जगह बैठने वाला आदमी पढ़ ही नहीं सकता है। क्या सरकारों ने कोशिश की? बिल्कुल की। मोदी जी ने पावर में आने के बाद बोला कि भैया 1000 दिन के अंदर सारे विलेजेस को ऑप्टिकल फाइबर केबल से जोड़ दिया जाएगा। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट की ऐसी कोई पहली स्कीम नहीं थी। इससे पहले कांग्रेस की सरकार के दौरान 2011 में ये बोला गया था कि नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क बनाया जाएगा जिससे सारी पंचायतों को जोड़ दिया जाएगा। तो समय-समय पे ऐसी स्कीम्स बनाने की कोशिश की जाती है, लेकिन उसके लिए जो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी है, जो इंफॉर्मेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो बन नहीं पाता है। पैसे का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा होता है, सेंटर और स्टेट में कोऑर्डिनेशन हो नहीं पाता है और कहीं ना कहीं चीज़ें छूट जाती हैं। तो जब ये चीज़ें छूट जाती हैं, नुकसान किसका होगा? लोगों का होगा, बच्चों का होगा जो घर पे बैठ के पढ़ रहे हैं। यहाँ पे हम लोग कुछ यूनिक आइडियाज को इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपको आर्टिकल में भी, एक एडिटोरियल में भी ये चीज़ बताई थी कि जो बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स हैं उन्होंने ये आइडिया दिया है कि चूंकि पैंडेमिक के दौरान वो वर्क फ्रॉम होम को प्रमोट कर रहे हैं, तो उनके ऑफिसेज में बहुत से ऐसे कंप्यूटर्स हैं जो कि खाली हो गए हैं। उन कंप्यूटर्स को रिफर्बिश करके इन बच्चों के बीच में बांटा जा सकता है। और इस एक्सरसाइज को अगर आप कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का हिस्सा बना दो तो एक प्रॉपर कॉस्ट में वो जो ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने कंप्यूटर्स को, डेस्कटॉप्स को भी रिप्लेस कर पाएंगे और लोगों को भी सस्ते में आराम से डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर मिल पाएगा। लेकिन बात वहीं पे आ गई कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को कनेक्ट करने के लिए कंप्यूटर चाहिए, अभी कंप्यूटर वो इंटरनेट चाहिए, अभी इंटरनेट को कनेक्ट करने के लिए खर्चा हो रहा है, ठीक है। वो खर्चा कैसे आएगा, कहां से आएगा, इसके ऊपर सरकारें जूझ रही हैं। एक प्रॉपर सॉल्यूशन को ढूंढने की जरूरत है। प्रॉपर सॉल्यूशन यहाँ पे ऑथर ने बताया नहीं है, ठीक है। तो काम भर की चीजें मैंने आपको इस आर्टिकल में बता दी। आगे चलते हैं। Unnecessary pause, vaccines take time to develop, the first to roll out might not necessarily be the best.
तो भैया वैक्सीन के ऊपर सवाल उठाया जा रहा है, ये बोला जा रहा है कि वैक्सीन को जल्दी में जब आप लेके आने की कोशिश करते हो, कहीं ना कहीं वो चीज़ डेंजरस हो सकती है हमारे देश की हेल्थ के लिए। देखते हैं यहाँ पे क्या-क्या बताया जाता है। दुनिया भर में दोस्तों हाहाकार से मचा हुआ, क्लैमर मचा हुआ है कि भैया वैक्सीन आने वाली है, कोविड नाइनटीन की वैक्सीन आने वाली है और दुनिया भर में ट्रायल्स चल रहे हैं। अभी रिसेंटली ये जो क्लैमर है ना, इस क्लैमर के अगेंस्ट में एक रियलिटी चेक आया है और वो रियलिटी चेक क्या है, एक बायोफार्मा कंपनी है एस्ट्राजेनेका, वो एक वैक्सीन डेवलप कर रही है A Z D one two two two. इसके लार्ज फेल फेज थ्री ट्रायल्स चल रहे हैं, ठीक है। इसने क्या बोला, it was voluntarily putting the multinational trial on hold, this was after a serious adverse event in a volunteer. मतलब कि इस वैक्सीन को किसी एक वॉलंटियर को दिया गया और उस वॉलंटियर के अंदर कुछ सीरियस साइड इफेक्ट्स हुए। जब ये साइड इफेक्ट्स निकल के आए तो प्रॉब्लमेटिक हो गई चीजें। डाटा सेफ्टी मॉनिटरिंग बोर्ड ने बोला कि भाई इन साइड इफेक्ट्स को हम लोग रीड करेंगे और अभी के लिए इस A Z D one two two के ट्रायल्स को रोक दिया गया। तो कुल मिला के जो क्लैमर चल रहा है कि हाँ भाई बहुत सारी वैक्सीन फेज वन को पार कर गई है, फेज टू को पार कर गई है, मैं आपको बता दूं फेज वन और टू में ये देखा जाता है कि उस वैक्सीन का कुछ थेरेपेटिक इफेक्ट है कि नहीं है। थेरेपेटिक इफेक्ट मतलब अगर आप उस वैक्सीन को देते हो कोरोना वायरस को सॉल्व करने के लिए, तो क्या कोरोना वायरस को वो वैक्सीन कम कर पा रही है, इस चीज को देखा जाता है। कितनी डोज उस वैक्सीन को देनी है, इस चीज को देखा जाता है। फेज थ्री ट्रायल में एक बहुत बड़ी जनता पे उस वैक्सीन का ट्रायल किया जाता है और उस ट्रायल के दौरान उस जनता पे साइड इफेक्ट्स स्टडी किए जाते हैं उस वैक्सीन के। अभी उन साइड इफेक्ट्स को स्टडी करने के बाद एक लंबे समय के लिए, और ये महीनों तक चलते हैं ट्रायल्स, तब आप बता पाते हो कि वैक्सीन सक्सेसफुल है, प्रॉपर है कि नहीं है। ये जो A Z D one two two के ट्रायल के दौरान एक आदमी को काफी प्रॉब्लम हो गई, इसीलिए इस पूरी की पूरी कंपनी एस्ट्राजेनेका ने ट्रायल को ही होल्ड पे डाल दिया है। और कहीं ना कहीं पूरी दुनिया में एक चेक वाली स्थिति आ गई कि हाँ भाई आप देखो, जैसे कि हम आप देखो फॉर एग्जांपल यूएस में जो प्रेसिडेंट ट्रंप हैं, उन्होंने बोला है कि भाई वोटिंग से एक दिन पहले वैक्सीन आनी चाहिए, वो प्रेशराइज कर रहे हैं। इंडिया में जो भारत बायोटेक है वो कोवैक्सीन वैक्सीन को डेवलप कर रहा है। रशिया में स्पुतनिक की बात हो रही, स्पुतनिक वैक्सीन है ना, उसका फेज थ्री टेस्टिंग चल रही है। स्पुतनिक को रशिया ने पूरे जील के साथ अनाउंस कर दिया कि हमने वैक्सीन डेवलप कर ली है, फेज थ्री ट्रायल उसके किए नहीं, अब उसके फेज थ्री ट्रायल हो रहे हैं। तो ये जो बड़े-बड़े पब्लिसिटी स्टंट चल रहे हैं ना, जहां पे कंपनियां ये बता रही हैं कि हम भैया एडवांस स्टेजेस में पहुंच गए और अब तो वैक्सीन बन जाएगी, ये लोगों के इमोशंस पे राइट कर रहे हैं। लेकिन जरूरी ये है कि जब भी वैक्सीन बनती है उसके फेज थ्री ट्रायल्स पे पूरी तरीके से ध्यान देना बहुत जरूरी है, ना कि आप एक वैक्सीन की मार्केटिंग करने लगो, मार्केट में उल्टी सीधी बातें फैलाने लगो केवल फेज वन और फेज थ्री ट्रायल्स के बेसिस पे। जैसे कि A Z D one two two का जब फेज वन और फेज टू ट्रायल हुआ था वो बहुत सक्सेसफुल था, तो लोगों को लगा कि भाई हाँ ये पोटेंशियल वैक्सीन है। लेकिन जब फेज थ्री ट्रायल हुआ तो आप देखो कि एक आदमी की तबीयत कितनी ज्यादा खराब हो गई।
और ऑब्वियस सी बात है, देखिए हर इंसान का जो जेनेटिक मेकअप होता है ना, बॉडी मेकअप होता है ना, वो कुछ हद तक डिफरेंट होता है। तो एक बड़े स्केल पे अगर आप एक वैक्सीन की टेस्टिंग करते हो तो उससे ये पता चलता है कि भाई अलग-अलग ह्यूमन बींग्स में ये वैक्सीन किस तरीके से रिएक्ट कर सकती है। हजारों की तादाद पे लोगों पे ये फेज थ्री ट्रायल्स किए जाते हैं। इसीलिए इस तरीके की जो बातें हैं ना, जल्दी जल्दी में वैक्सीन आ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इसको हमको सीरियसली नहीं लेना चाहिए। क्योंकि अगर आप वैक्सीन क्लैमरिंग करोगे, पीछे पड़ जाओगे सरकार को कि नहीं हमको वैक्सीन दो, हमको वैक्सीन दो, हमको वैक्सीन दो, तो सरकार के ऊपर प्रेशर आएगा। अभी जब सरकार के ऊपर प्रेशर आएगा तो सरकार पूरी तरीके से वैक्सीन के डेवलपमेंट को ठीक तरीके से करेगी नहीं, जिससे ऑब्वियस सी बात है डेंजरस आउटकम्स निकल के आ सकते हैं। फाइनल आर्टिकल चलते हैं, rethinking the defence doctrine, the ongoing border crisis with China calls for a strategic shift from punitive retaliation to prevention. यहां पे पहली बात तो ये बोल रहे हैं कि भैया अगर चाइना हमारे ऊपर अटैक कर रहा है तो हमारे पास ऑप्शन बचता है प्यूनिटिव रिटेलिएशन का। कहीं ना कहीं हमको कुछ ऐसा करना चाहिए था कि ये चीज होती नहीं इन द फर्स्ट प्लेस. तो यहां पे ऑथर शुरुआत कैसे कर रहा है, चार महीना पहले चाइनीज आर्मी हमारी टेरिटरी में घुस आई। अभी वो हमारी टेरिटरी में कैसे घुस आई है किसी को पता नहीं, बट अभी के लिए हमारी काफी सारी टेरिटरी चाइना के कंट्रोल के अंदर चली गई है, सब जानते हैं। किसकी गलती थी? तो बोला जाता है कि हाँ भाई इंटेलिजेंस का फेलियर था ये, इंडियन इंटेलिजेंस सर्विसेज ने ठीक तरीके से डाटा को कलेक्ट किया नहीं। अभी ये भी हो भी, ये भी हो सकता है कि इंडियन इंटेलिजेंस सर्विसेज ने ठीक तरीके से डाटा को कलेक्ट किया हो, आगे बताया हो सरकार को, बट सरकार ने कोई एक्शन ना लिया हो। कुछ भी हो सकता है, कहीं ना कहीं गलती हुई है और उस गलती के चलते चाइनीज सोल्जर्स इंडिया में आके बैठे हैं। तो हम अभी शुरुआत में तो अपनी कंट्री के बॉर्डर्स को कुछ हद तक नहीं बता पाए, लेकिन अब हम चीजों को थोड़ा हैंडल कर रहे हैं धीरे धीरे पोटेंट तरीके से। फिर ऑथर यहाँ पे अपने इस आर्टिकल में बोल रहा है कि देखिए जब भी आर्मी के काम करने का तरीका होता है ना, उनका एक मोडस ऑपरेंडी होता है। आर्मी की जो डॉक्ट्राइन है वो अभी के लिए क्या है कि भाई उनको इस तरीके से अपने लैंड को बचाना है कि कल की डेट में हमारे यहाँ पे कोई मेजर इन्वेजन होता है तो हम उस इन्वेजन को रोक सकें। तो चाइना अटैक कर दे या पाकिस्तान अटैक कर दे या कोई और ही कंट्री अटैक कर दे, नेपाल अटैक कर दे, तो हम उसको बचा पाए। ओके, अगर एनिमी फोर्सेस आके हमारे यहाँ पे बड़े स्केल पे लैंड को ऑक्यूपाई करने की कोशिश करती है तो हम बचा पाए। इस तरीके की चीजें उन्नीस सौ बासठ में जो वार हुआ था, पैंसठ इकहत्तर में जो वार हुआ था, इस चीज से भी निकल के आती है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि रिसेंटली जो चाइना का इनकर्जन हुआ है अप्रैल में और मई में, वो थोड़ा अलग तरीके का था। वहां पे सीधे गोलियां नहीं चली, वहां पे चाइना ने बहुत क्रूअल तरीके से, बहुत ही श्रूड और कनिंग तरीके से घुस के हमारे टेरिटरी को कब्जाने की कोशिश की है। कुछ हद तक वो कब्जा भी पाए हैं। अभी इस तरीके की चीजों के साथ डील करने का जो तरीका है वो थोड़ा अलग होना चाहिए और उस तरीके के लिए तैयार नहीं थी हमारी इंडियन आर्मी और कहीं ना कहीं सरकार, ऐसा यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं।
कहीं ना कहीं हमारी नेशनल सिक्योरिटी की लीडरशिप जो है और आर्मी से कोई ना कोई मिसकैलकुलेशन जरूर हुआ है। चाइना किसी भी हाल में एक मेजर कन्वेंशनल इन्वेजन नहीं करेगा इंडिया पे। वो जानता है कि इंडिया एक न्यूक्लियर पावर है, एक मेजर अटैक खतरनाक हो जाएगा, इसीलिए वो छोटे लेवल पे लैंड ग्रैब्स कर रहा है और कहीं ना कहीं इन छोटे लेवल के लैंड ग्रैब्स को रोकना जरूरी था। अभी के लिए अब ये जो छोटे लेवल का लैंड ग्रैब चाइना ने कर दिया है, इसके साथ डील करने के लिए अनफॉर्चुनेटली इंडिया के पास दो ही ऑप्शंस बचे हैं। या तो इंडिया पलट के एक वॉर छेड़ दे उनके साथ, या फिर एक नया स्टेटस को एक्सेप्ट कर ले। इंडिया पलट के वॉर नहीं छोड़ रहा है, जो उसके डिजास्टर्स कंसीक्वेंसेज हैं, हमारे सोल्जर्स भारी तादाद में मरेंगे, वो अलग बात है चाइना वाले भी मरेंगे, लेकिन हमें तो अपने सोल्जर्स के लिए सोचना है ना। हम तो घर बैठे बैठे बोल देंगे वॉर करो वॉर करो वॉर करो, लड़ तो वो रहे हैं वहां पे। दूसरी चीज, हमारी जो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट है, जो डिप्लोमेटिक स्टैब्लिशमेंट है, वो बैक एंड चैनल से चाइना के ऊपर प्रेशर डाल के चीजों को कराने की कोशिश कर रही है, बट अभी के लिए चीजें काम दे नहीं पा रही हैं। उसका रीजन ये है कि पहले इंडिया चाइना के जो बॉर्डर स्टैंड ऑफ है उसमें होता क्या था, होता यह था कि चाइनीज अंदर घुसते थे, ठीक है, उनको किसी पॉइंट के ऊपर अपनी बात बोलनी होती थी, इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से बातचीत होती थी, अपीजमेंट टैक्टिक्स आती थी और कहीं ना कहीं चाइना पुल बैक कर जाता था। इस बार जो चाइना का इनग्रेशन हुआ है वहां पे चाइना पुल बैक नहीं कर रहा है, कहीं ना कहीं वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को इस तरीके से कर रहे हैं कि उनका वापस जाने का मूड ही नहीं है। तो बस ऑथर यहाँ पे जो गवर्नमेंट की और मिलिट्री लीडरशिप की गलतियों को पॉइंट आउट करने की कोशिश कर रहा है कि हमारी जो मिलिट्री लीडरशिप थी और जो हमारी गवर्नमेंट थी वो इस चीज़ के लिए तैयार थी कि हाँ भाई ये चाइनीज आएंगे, कुछ बातचीत करेंगे और वापस चले जाएंगे। इस बार वो वापस जाने के मूड में है नहीं, तो हमें उनके एक्शंस को प्रीएम्प्ट करना पड़ेगा और कहीं ना कहीं इंडियन आर्मी ने उनके एक्शंस को प्रीएम्प्ट किया है on the southern bank of Pangong Tso, Kala top की पहाड़ियों को कब्जा करके। और काला टॉप की पहाड़ियों को कब्जा करके जो नॉर्थ वो बैंक पे चाइनीज के जो भी पोस्ट हैं, जो साउदर्न बैंक पे चाइनीज की जो भी पोस्ट हैं, उनको डिसएडवांटेज में भी लेके आई है इंडियन आर्मी। लेकिन कहीं ना कहीं ये पहले करना चाहिए था। ये जो कुछ भी अभी हो रहा है ये ना हो पाए, इसलिए इंडियन आर्मी को और जो हमारी नेशनल लीडरशिप है उसको अपने टोज पे रहना चाहिए। अभी इंडियन आर्मी तो अपने टोज पे रहती है, बट इंडियन आर्मी को कमांड ऊपर से कौन देता है? इंडियन गवर्नमेंट देती है, ठीक है। और गवर्नमेंट कहीं ना कहीं अब तक चाइना के प्रति अपीजमेंट की टैक्टिक्स को रख रही थी। तो ये सारी बातें यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं, इनका खुद का अपना एक व्यू पॉइंट है जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। Thank you for watching this video friends, I hope आपको कुछ जानने को मिलेगा। Have a great day, bye.